नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट और दोस्त काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका Bollywood Gupshup में। वैसे तो आपको एंटरटेन करने का कोई मौका हम हाथ से जाने नहीं देते, चाहे वो किसी के ब्रेकअप की खबरें दिखाना हो या किसी की शादी की, हम सबसे आपको रूबरू कराते हैं। और आज भी बी टाउन की कई ऐसी खबरें हम लेकर आए हैं जो आपको पूरी तरह से तरोताजा कर देगी। क्यों सही कहा ना, जब लाइफ में इतना स्ट्रेस है तो थोड़ी देर की हंसी खुशी बनती है और थोड़ा मसाला भी। तो चलिए देर किस बात की, हो जाइए तैयार मसालेदार गॉसिप्स के लिए। बॉलीवुड के जाने माने एक्टर EMRAAN HASHMI आज अपना बयालीसवां बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। सीरियल किसर का टैग पा चुके EMRAAN HASHMI ने अपने काम की वजह से इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। साल 2003 में फिल्म फुटपाथ से अपना करियर शुरू करने वाले EMRAAN HASHMI ने अब तक एक से बढ़कर एक फिल्में की हैं। इसके अलावा वो वेब सीरीज में भी नजर आ चुके हैं। EMRAAN HASHMI अपने फिल्मों में बोल्ड अंदाज को लेकर अक्सर चर्चाओं में रहे हैं। उनकी कई फिल्में भी सुपरहिट रही हैं। एक इंटरव्यू के दौरान इमरान ने कहा, अब मुझे लोग उस नजरिए से नहीं देखते। मैं खुश हूं कि लोग मुझे सिर्फ किसिंग सीन को लेकर जज नहीं करते, वो मेरी एक्टिंग को सराहते हैं। बता दें कि साल 2004 में रिलीज हुई फिल्म मर्डर से उन्हें प्रसिद्धि मिली थी। इस फिल्म में उन्होंने कई हॉट सीन दिए थे। इस फिल्म के हिट होने के बाद से इमरान ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और एक से बढ़कर एक फिल्में की। उनकी हिट फिल्मों में मर्डर, जन्नत, गैंगस्टर, राज दो सहित कई फिल्में शामिल हैं। इमरान जल्द ही फिल्म चेहरे में नजर आने वाले हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस मलाइका अरोड़ा अपने डांस से सभी के दिलों पर राज करती हैं। हर कोई उनके डांस और फिटनेस का दीवाना है। इसके साथ ही हर महिला चाहती है कि वो भी मलाइका अरोड़ा के जैसे फिट रहें। मलाइका ने अपने अंदाज और अपने काम से फिल्मी दुनिया में खास जगह बनाई है। मलाइका अरोड़ा का गाना मुन्नी बदनाम भला कोई कैसे भूल सकता है। अपने समय में इस गाने ने धूम मचा दी थी और हर किसी को थिरकने पर मजबूर कर दिया था। अब एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें मलाइका और Sonu Sood India best dancer के मंच पर इस गाने पर डांस करते हुए नजर आ रहे हैं। मलाइका अरोड़ा डांस वीडियो में सोनू सूद के साथ डांस करती दिखाई दे रही हैं। सोनू सूद मलाइका के साथ डांस करते वक्त स्टेज पर गिर गए थे, जिसके बाद वो काफी हंसते हुए भी दिखाई दिए। इस वीडियो को देखकर फैंस भी उनकी जमकर तारीफ कर रहे हैं। मलाइका के इस वीडियो में उनके डांस स्टेप के साथ साथ उनका अंदाज और एक्सप्रेशन भी देखने लायक है। बॉलीवुड एक्ट्रेस के बीच कैट फाइट कोई आज के दौर की बात नहीं है, बल्कि काफी पहले से ये सब होता रहा है और वो कैट फाइट किसी भी वजह से हो सकती है। वहीं नब्बे के दशक की भी बात की जाए तो कई एक्ट्रेसेस के बीच मनमुटाव की खबरें आई थी, जिनमें से एक करिश्मा कपूर और रवीना टंडन भी थी। जी हाँ, दोनों के बीच लड़ाई का मुद्दा था एक एक्टर जिस पर दोनों ही फिदा थी और दिल दे बैठी थी, और ये एक्टर कोई और नहीं बल्कि बॉलीवुड के सिंघम Ajay Devgn थे।
रवीना टंडन और Ajay Devgn ने करियर की शुरुआत में साथ में कई फिल्में की थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सभी से रवीना अजय को चाहने लगी थी, लेकिन तब बॉलीवुड में करिश्मा भी अपना नाम बनाने की कोशिशों में जुटी हुई थी। वो कई फिल्मों में काम कर रही थी और जिगर फिल्म में उन्हें Ajay Devgn के साथ काम करने का मौका मिला। बताया जाता है कि उस वक्त अजय का झुकाव करिश्मा की तरफ हो गया। कहा जाता है कि इसके बाद ही दोनों के बीच अजय को लेकर फाइट शुरू हो गई। आखिरकार रवीना से अजय का ब्रेकअप हो गया। अजय जहां करिश्मा से इश्क लड़ाने लगे तो वहीं रवीना की जिंदगी में खिलाड़ी कुमार यानी कि अक्षय कुमार की एंट्री हो गई। बॉलीवुड स्टार्स का सोशल मीडिया पर ट्रोल होना कोई नई बात नहीं है। आए दिन कोई ना कोई सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग का शिकार हो ही जाता है। इस बार नंबर आया है abhishek bachchan का, जब एक Troller ने उन्हें एक ऐसी बात लिख दी जिसका एक्टर ने भी करारा जवाब देने में हिचकिचाहट नहीं दिखाई। दरअसल हुआ कुछ यूं कि अभिषेक ने अपनी upcoming film the big bull से जुड़ी एक पोस्ट सोशल मीडिया पर शेयर की थी। इसी पोस्ट पर एक सोशल मीडिया यूजर ने उन्हें रिप्लाई करते हुए नाकाबिल बताने की कोशिश करते हुए लिखा, आप किसी चीज के काबिल नहीं हैं। आपकी सबसे अच्छी चीज है कि आपके पास एक बेहद खूबसूरत वाइफ है। मैं जलता हूं और यहां तक कि आप अपनी पत्नी को भी डिजर्व नहीं करते। इस पर अभिषेक ने Troller को करारा जवाब देते हुए लिखा, ओके, आपके ओपिनियन के लिए धन्यवाद, लेकिन बस मैं केवल ये बात जानना चाहता था कि आपने इतने सारे लोगों को टैग किया है तो आप किसके लिए ये बात कह रहे हैं? इलियाना और निकी तो शादीशुदा नहीं है और बाकी बचे मैं, अजय और सोहम। बाकी मैं डिज्नी का स्टेटस आपको पूछकर बताता हूँ। Bollywood actress urvashi rautela actor Randeep Hooda के साथ पिछले कुछ समय से अपनी upcoming web series inspector Avinash के लिए शूटिंग करने में काफी बिजी चल रही हैं। एक्ट्रेस ने अपने आने वाली वेब सीरीज की जानकारी जनवरी में अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए दी थी। हाल ही में उर्वशी रौतेला ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वो पानी के बुलबुलों से खेलती हुई दिखाई दे रही हैं। उर्वशी रौतेला का ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी ट्रेंड होता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही वीडियो में उर्वशी का स्टाइल देखने लायक है। एक्ट्रेस ने वीडियो को शेयर करने के साथ कैप्शन में लिखा, मेरे लिए हर एक नया रोल अज्ञानता और सुरक्षा लेकर आता है। मुझे हर समय अपने नए रोल को लेकर जिज्ञासा जगती है। मैं अपने किरदार से बहुत कुछ सीखती हूँ। मैं एक अलग तरह की किरदार करने के लिए काफी एक्साइटेड हूँ और इसलिए मैंने पूरा होमवर्क भी कर चुका हूँ। और बॉलीवुड की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.